Hello friends, welcome to kajal's Kitchen. आज हम बनाएंगे चावल के एकदम नई ट्रिक के साथ हमारे chawal ke papad नए टेस्ट में और एकदम हेल्दी papad. इसमें हम एक नया टेस्ट देने वाले हैं परफेक्ट माप के साथ। आपके papad नहीं टूटेंगे और साल भर के लिए स्टोर करके एंजॉय कर सकते हैं। इसे फ्राई कर सकते हैं और रोस्ट भी कर सकते हैं। दोनों में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आपको जो पसंद है वो आप खा सकते हैं। तो ये वीडियो एंड तक देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये रेसिपी। तो यहाँ मैंने एक बड़ा बाउल में चावल का आटा लिया है। ग्राम से ये 500 ग्राम जितना आटा है। इसे हम छन्नी की मदद से छान लेंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें छानना है। कोई भी papad हमें छान के ही बनाना चाहिए जिससे हमारे papad परफेक्टली बने। तो जिस बाउल में हमने आटा लिया था उसी बाउल में हम पानी लेंगे। तो यहाँ हमने दो बाउल पानी डाला है। तो इसे हम पंद्रह मिनट के लिए फास्ट फ्लेम में गर्म कर देंगे। तो यहाँ हमारे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ हम एक बड़ी चम्मच जितना papad का सोडा जो मिलता है वो डाला है और टेस्ट अकॉर्डिंग सोल्ट डालना है और गैस की फ्लेम को कर देना है स्लो। पंद्रह मिनट हमें फास्ट फ्लेम में पानी को गर्म करेंगे और पंद्रह मिनट स्लो फ्लेम में। तो यहाँ हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे पालक। वजन से ये पचास ग्राम जितने पालक है और कटोरी से हम नाप लेंगे तो एक बड़ा बाउल जितना हमारा पालक है। तो यहाँ हम डालेंगे एक कप जितना garlic, ये इसे भी हम इसके अंदर ही डाल देंगे। एक कप जितना हमने लेना है green chilli, जो पतली वाली आती है वो green chilli. इससे हमारे papad में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आज की ये रेसिपी नए टेस्ट में है, इसलिए हमने garlic और पालक डाल के बनाया है, जिससे हमारे बहुत ही अच्छे papad बनेंगे। तो इसको हम ग्राइंड कर देंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें क्रश कर देना है। बिल्कुल इस तरह से हमें कंसिस्टेंसी रखनी है। आप देख सकते हैं कि परफेक्टली पेस्ट बनकर तैयार है। तो इसे हम जो हमें गर्म पानी रख दिया था इसके अंदर हम डाल देंगे। तो यहाँ हम दो टेबलस्पून जितना जीरा डालेंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे और जो हमने जो क्रश किया है वो डाल देंगे। यहाँ आपको ध्यान रखना है कि ये पानी अच्छी तरह से उबाल आना चाहिए। यहाँ हमने दो बाउल पानी डाले थे तो यहाँ हम एक बाउल को पानी में जला देंगे और बचेगा हमारा एक बाउल पानी, जिससे हमारा परफेक्टली माप के साथ आज के papad बनेंगे। तो यहाँ हम डाल देंगे सारा आटा।
इसमें परफेक्टली माप है, इसलिए सारे आटे को ही हम डाल देंगे, जिससे हमारे परफेक्टली ये खींचू बने। तो बिल्कुल इस तरह से हमें रोटी रोलर से हम मिक्स कर देंगे। आप कंफर्टेबल लगे इसे आप मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि परफेक्टली खींचू हमारा बनकर तैयार है। तो इसे हम रोटी रोलर को इस तरह से बीच में रख देंगे, तो ये हिलना नहीं चाहिए। तो एकदम परफेक्टली हमारा खींचू बनकर तैयार है। तो इसे हम 25 से 30 मिनट के लिए ढककर रहने देंगे। इसे स्लो फ्लेम में ही हमें रखना है। तो यहाँ हमारे 30 मिनट हो चुका है और परफेक्टली खींचू बनकर तैयार है। तो यहाँ हम एक पापड़ का बनाने का स्टैंड लेंगे। इसके ऊपर हम थोड़ा सा खींचू डालेंगे, ना ही फटेंगे और ना ही टूटेंगे, इसलिए परफेक्टली हमें इसको मसलना है। बिल्कुल इस तरह से। आपको स्पैचुला की मदद से नहीं मसलना है तो आप इस तरह से भी मसल सकते हैं। तो यहाँ हम एक प्लास्टिक का कागज़ लेंगे, इसके ऊपर हम थोड़ा सा खींचू डाल देंगे और इसे हम दिखाएंगे कि कैसे मसलेंगे। इसे आप प्लास्टिक की बैग में भी डाल के मसल सकते हैं। तो यहाँ बिल्कुल इस तरह से हमें फोल्ड कर देना है और हाथों से इस तरह से हमें मसल देना है। हमारा खींचू गर्म है, इसलिए पूरी सावधानी से हमें मसल देना है। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि ये गरम खींचू में ही हम पापड़ बनाएंगे, जिससे हमारे पापड़ आसानी से बन जाए और झटपट से बन जाए। तो यहाँ हमारे खींचू इस तरह से मसल कर तैयार है। तो यहाँ हम जिस साइज़ में हमें बनाना है पापड़ को, इस साइज़ में कट कर लेना है। बिल्कुल इस तरह से हम कट लगा लेंगे और इसका पेंडा जैसा बना देंगे। तो इस तरह से हम एक पापड़ का खींचू ले लेंगे और बिल्कुल इस तरह से राउंड करके प्रेस करके एक लुया बना लेंगे। तो सारे लुए हमें इस तरह से ही बनाने हैं। तो यहाँ हम एक प्लास्टिक के ऊपर ये लुया रख देंगे, थोड़ा सा oil लगा देंगे और ऊपर प्लास्टिक रख देंगे, जिससे हमारे पापड़ चिपकेंगे नहीं और बढ़िया से बन जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि एकदम ट्रांसपेरेंट कागज़ जैसे हमारे पापड़ बनकर तैयार है। तो यहाँ हम सारे पापड़ को पहले ऐसे बनाकर रख देंगे, एक के ऊपर एक रख देंगे तो भी हमारे पापड़ चिपकेंगे नहीं। तो पहले हमें सारे पापड़ को इस तरह से बनाकर रख देना है। इस तरह से बनाएंगे तो हमारा टाइम भी बच जाएगा और फटाफट से बन जाएगा। तो यहाँ हम एक प्लास्टिक बैग ले लेंगे, इसके ऊपर हमें पापड़ को सुखा देना है। बिल्कुल इस तरह से हमें पलटा कर रख देना है, प्रेस करके ऊपर की प्लास्टिक निकाल देनी है।
इसी तरह से हम सारे पापड़ को रख देंगे और सुखा देंगे। तो यहाँ हमने सारे पापड़ को रख दिया है सुखाने के लिए। इसको हमें पंखे के नीचे ही सुखा देना है। पूरे दिन के लिए सूख जाए, बाद में हम दो घंटे के लिए धूप में रख देंगे, जिससे हमारे पापड़ एकदम परफेक्टली कलर वाले बने। नेचुरल कलर के साथ हमारे पापड़ सूख गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि बढ़िया सा कलर भी हमारा आया है और टेस्टी और स्पाइसी भी बना है आज के पापड़ हमारे। तो है ना एकदम ट्रांसपेरेंट। तो हम इसे फ्राई करते हैं। तो यहाँ हमने एक पैन में गर्म oil होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ देख सकते हैं कि हमारा पापड़ एकदम बड़ा और एकदम सॉफ्ट फ्राई हो चुका है। इसे हम रोस्ट करेंगे तो हमें स्लो फ्लेम में ही इसको रोस्ट करना है। बिल्कुल इस तरह से जले नहीं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसीलिए स्लो फ्लेम में ही आप रोस्ट करेंगे तो आपके पापड़ जलेंगे नहीं और बिल्कुल इस तरह से रोस्ट हो जाएंगे। इस तरह से भी आप रोस्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पापड़ बनकर तैयार है और इसे आप ज़रूर ट्राई करना है, बहुत टेस्टी बनते हैं। पालक और लहसुन का टेस्ट इसके अंदर बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलना। और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना।